हाइपर पिगमेंटेशन के कारण अक्सर हमारे होठों की त्वचा काली हो जाती है, जिसे देखने में काफ़ी अच्छा महसूस नहीं होता है। यह एक सामान्य समस्या है जो हमारे होठ की त्वचा की कोशिकाओं की परतों में मेलेनिन की मात्रा अधिक होने के कारण हो सकती है। यूवी किरणें, धूम्रपान, लिपस्टिक की जलन या कैफीन के सेवन के कारण भी हमारे होठ डार्क हो सकते हैं। आप अपने जीवन शैली में कुछ फेरबदल कर होठों की त्वचा को प्राकृतिक रूप से गुलाबी और कोमल बनाए रख सकते हैं। ऐसे में चलिए इस वीडियो में कुछ ऐसे प्राकृतिक घरेलू उपचारों के बारे में जानते हैं जिन्हें आजमा कर आप अपने होठों के कालेपन को दूर कर सकते हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखें। kale hotho se chutkara पाने के लिए आप पहला उपाय कर सकते हैं कि नींबू और चीनी का स्क्रब बनाकर लगाएं। होठों के कालेपन को दूर करने के लिए आप सोने से पहले लिप पर नींबू के छिलके को रगड़ सकते हैं, जो मेलेनिन अवरोधक की तरह काम करता है। फिर सुबह में जगने के बाद इसे ठंडे पानी से धो ले। अगर आप इस नुस्खे को लगातार 30 दिनों तक आजमाते हैं तो आपको व्यापक बदलाव देखने को मिलेगा। इसके अलावा आप चाहे तो नींबू के साथ चीनी को भी मिलाकर अप्लाई कर सकते हैं। यह नींबू और चीनी एक्सफोलिएटर के रूप में भी काम करता है। आप नींबू का रस, शहद और ग्लिसरीन भी आजमा सकते हैं। इसे सोने से पहले अपने होठों पर लगा सकते हैं। दूसरा है हल्दी और दूध का पेस्ट लगाएं। होठों के कालेपन को दूर करने में हल्दी और दूध का पेस्ट काफ़ी मदद कर सकता है। हल्दी एक शानदार मेलेनिन अवरोधक भी है। हल्दी और दूध का पेस्ट तैयार करने के लिए एक कटोरी ले, उसमें एक बड़ा चम्मच दूध और हल्दी पाउडर मिलाकर पेस्ट बना ले। फिर इसे धीरे से अपने होठों पर लगाएं और पाँच मिनट बाद ठंडे पानी से हल्के हाथों से धो ले। इसके बाद मॉइस्चराइजिंग लिप बाम जरूर लगाएं। बेहतर रिजल्ट के लिए सप्ताह में दो बार इस मिश्रण को लगाएं। हालांकि स्टोरेज हल्दी पाउडर की बजाय केवल प्राकृतिक हल्दी पाउडर का उपयोग करें। तीसरा है होममेड हनी स्क्रब का इस्तेमाल करें। हनी स्क्रब एक बेहतरीन एक्सफोलिएटर है जो आपकी त्वचा के ऊपरी परत पर मौजूद डेड स्किन सेल्स को हटा सकता है। शहद और एक चम्मच चीनी का मिश्रण होठों पर लगाने से त्वचा गुलाबी और कोमल होगी। शहद और चीनी के मिश्रण के होठों पर हल्के रगड़ें और फिर इसे गर्म पानी से धो लें। एक्सफोलिएट करने से संवेदनशीलता और जलन हो सकती है क्योंकि हमारे होठों की त्वचा बहुत ही नाजुक होती है, इसलिए सप्ताह में एक बार से अधिक एक्सफोलिएट ना करें। चौथा है बादाम के तेल से मालिश करें। होठों के कालेपन से छुटकारा दिलाने में बादाम का तेल भी काफ़ी कारगर है। होठों पर बादाम के तेल की मालिश करने से उन्हें नमी मिलती है और सर्कुलेशन पावर भी बढ़ती है। चूँकि होठों में रक्त वाहिकाएं रंग उत्पन्न करती है, इसलिए उनकी मालिश करने से इस प्रक्रिया को बढ़ावा मिल सकता है। हालांकि अच्छी गुणवत्ता वाले बादाम के तेल का उपयोग करें जिससे कोई नुकसान ना हो। अगर आप ऐसा करते हैं तो एक हफ्ते के अंदर आपको बदलाव नजर आने लगेगा। इसके लिए होठों के कालेपन से छुटकारा पाने के लिए आप घर पर ही लिप बाम तैयार कर सकते हैं। इसके लिए आप एक चम्मच मधुमोम, जिसे वी वैक्स कहते हैं, वो लें। उसे 45 सेकंड के लिए हाई टेम्परेचर पर माइक्रोवेव में रखें। इसके बाद उसे बाहर निकालें। अब इसमें एक चम्मच नारियल का तेल मिलाएं। इसके बाद इसमें तीन बूंदे पेपरमिंट ऑयल डालकर एक छोटे बर्तन में रखें और पाँच मिनट तक ठंडा होने के लिए छोड़ दें। इस मिश्रण को फ्रिज में रखें। आपका होममेड लिप बाम तैयार है।
इस होममेड लिप बाम लगाने से एक महीने में होठों के कालेपन से छुटकारा मिल जाएगा। तो अगर आपके भी होठ काफ़ी काले हैं, उसे गुलाबी बनाने के लिए आप इन सारे home remedies का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये काफ़ी कारगर साबित होंगे आपके होठों को गुलाबी बनाने में।